चलिए स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन। और पहला क्वेश्चन हमारा है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया पर्यावरण शिक्षा के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो अभी डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया पर्यावरण शिक्षा के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं विश्वनाथन आनंद। और विश्वनाथन आनंद को बनाया गया, किसको बनाया गया? विश्वनाथन आनंद को बनाया गया। विश्वनाथन आनंद जो है भारत के पहले ग्रैंड मास्टर हैं जो कि 1988 में बने थे। कब बने थे? 1988 में बने थे। और जिस समय ये ग्रैंड मास्टर बने उस समय उनकी एज कितनी थी? 18 वर्ष थी। और इसी कारण इनको क्या दिया गया था? पद्मश्री सम्मान दिया गया था। भारत में सबसे कम उम्र में पद्मश्री सम्मान पाने वाले पहले व्यक्ति बने थे विश्वनाथन आनंद। और इनका जन्म कब हुआ था? इनका जन्म हुआ था nineteen so nineteen sixty sixty nine में हुआ था। कब हुआ था? नाइनटीन सिक्सटी नाइन में हुआ था। इनका जन्म कहाँ हुआ था? तमिलनाडु में हुआ था। एक इंटरेस्टिंग चीज़ इनके बारे में बता दूं कि इन्होंने छः वर्ष की अवस्था में, जब ये छः साल के थे तो सबसे पहले इन्होंने अपना एक चेस का गेम खेला था और वो गेम इन्होंने अपनी माँ के साथ खेला था। अच्छा, इनके निक नेम के बारे में कभी पूछा जा सकता है तो इनके निक नेम के बारे में बता दूँ, मद्रास टाइगर बोला जाता है और बीसी इनके दो निक नेम हैं। किसके हैं? ये विश्वनाथन आनंद के हैं। ठीक है, चलिए विश्वनाथन आनंद के बारे में इतनी जानकारी आपको दी। आगे अब देखते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू एफ क्या चीज़ है। ये डब्ल्यू डब्ल्यू एफ जो है वो क्या चीज़ है? इसका फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड। क्या होता है? वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1961 में हुई थी। कब हुई थी? 1961 में हुई थी। इसका हेड क्वार्टर कहाँ है? ग्लैंड स्विट्ज़रलैंड में है। और इसके प्रेसिडेंट एंड सीईओ इस समय कौन है? कार्टर रॉबर्ट्स। और इसका उद्देश्य क्या है? ये पर्यावरण संरक्षण और अनुसंधान एवं रख रखाव संबंधी तथ्यों पर कार्य करता है। ठीक है, तो इसका आंसर कौन सा सही है? सी ऑप्शन सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। और अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कोविड नाइन्टीन के चलते भारत सरकार ने किसानों को उनकी फसल बेचने हेतु तो परिवहन उपलब्ध कराने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया? तो अभी भारत सरकार ने किसान रथ नाम का एक ऐप लॉन्च किया और इस ऐप की सहायता से किसानों को अपनी फसल बेचने के लिए पर्यावरण उपलब्ध हो जाएगा और इसके लिए उनको परिवहन उपलब्ध हो जाएगा। और उसके लिए क्या करना होगा, उनको इस ऐप को अपने मोबाइल में इंस्टॉल करना होगा और इंस्टॉल करने के बाद इस पर रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिसमें उनका नाम और उनका मोबाइल नंबर साथ ही उनका आधार कार्ड भी पड़ेगा। उसके बाद में जो व्यापारी हैं वो भी उन, वो भी इस ऐप को अपने मोबाइल में इंस्टॉल करेंगे और इंस्टॉल करने के बाद रजिस्ट्रेशन करें रजिस्ट्रेशन करेंगे। इससे क्या होगा, दोनों के बीच में एक संचार स्थापित हो जाएगा और इस तरीके से उनको परिवहन उपलब्ध होता रहेगा। तो किसान अपनी फसल को आसानी से बेच सकते हैं। तो कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? किसान रथ ऐप लॉन्च किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कोविड नाइन्टीन के चलते आईएमएफ ने चीन की अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया? तो अभी आईएमएफ ने, किसने? आईएमएफ ने चीन की जो वृद्धि, अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर है, चीन की अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर है, उसका अनुमान लगाया 1.2 परसेंट रहने का। कितना? 1.2 परसेंट रहने का। अभी आईएमएफ ने हाल ही में भारत की अर्थव्यवस्था का भी अनुमान लगाया था, वो कितना था? 1.9 परसेंट। कितना था? 1.9 परसेंट था, जो कि एशिया में सबसे ज़्यादा था। ठीक है, और अभी आईएमएफ ने ही एक चीज़ और बताई थी, अभी आईएमएफ ने बताया था कि जो पूरी एशिया की मुद्रा स्फीति है वो जीरो परसेंट रह सकती है। ठीक है, आर्थिक वृद्धि दर जो है वो जीरो परसेंट रह सकती है। ठीक, चलिए तो इस क्वेश्चन का कौन सा सी ऑप्शन सही है। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन, हाल ही में भारत सरकार ने कोविड नाइन्टीन के कारण डाक कर्मचारियों के लिए कितने रुपए की सहायता देने की घोषणा की? तो अभी भारत सरकार ने डाक कर्मचारियों के लिए 10 लाख रुपए की दे, 10 लाख रुपए की सहायता देने की घोषणा की। अभी कोविड नाइन्टीन को देखते हुए जितने भी डाक कर्मचारी लगे हुए हैं तो उनको चिकित्सा सुविधा देने के लिए भारत सरकार ने 10 लाख रुपए की सहायता देने की घोषणा की। सभी डाक कर्मचारी, जितने भी डाक कर्मचारी हैं, ग्रामीण डाक सेवक से लेकर जितने भी डाक के कर्मचारी आते हैं, तो उन सबको क्या है, 10 लाख रुपए की सहायता दी जाएगी अगर उनमें से कोई भी व्यक्ति कोरोना से संक्रमित पाया जाता है तब। अब मैं आपको बता दूं, अब यहाँ डाक की बात आई है तो डाक की बात आई तो डाक से मेरे को बहुत चीज़ें याद आई हैं। तो डाक के बारे में अगर बात करें तो भारत में सबसे पहले डाक जैसी कोई सुविधा जो लेके आया था वो कौन लेके आया था? वो शेर शाह सूरी लेके आया था। कौन लेके आया था? शेर शाह सूरी। ये वही शेर शाह सूरी है जिसने हुमायूं को दो बार हराया था। ठीक है, और इसका मकबरा शेर शाह सूरी का कहाँ है? ये बिहार, सासाराम बिहार में है। कहाँ है? सासाराम बिहार में इस शेर शाह सूरी को। अच्छा, इसका नाम क्या? फरीद था पहले का। क्या नाम था? फरीद था। इसको शेर शाह इसलिए कहा जाता क्योंकि इसने शेर को क्या है, एक ही तलवार के एक ही बार से मार दिया था। उसके बाद में अगर पहला डाक टिकट की बात करें तो पहला डाक टिकट लॉर्ड डलहौजी ने भारत कब 1854, कब 1854 में लॉन्च किया था। किसने? लॉर्ड डलहौजी ने कब 1854 में लॉन्च किया था पहला डाक टिकट। लॉर्ड डलहौजी ने बहुत सारे काम किए थे। लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में ही भारत की पहली ट्रेन चली थी, कब? अठारह सौ तिरपन में, अठारह सौ तिरपन यानी 1853 में। ठीक है, तो चलिए अभी इसके लिए नहीं तो बहुत सारी बातें हो जाएंगी। चलिए सी ऑप्शन इसका सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस राज्य सरकार ने कोविड नाइन्टीन के चलते लॉकडाउन की स्थिति में ई लर्निंग के लिए स्माइल ऐप स्टार्ट किया?
स्माइल ऐप, स्माइल परियोजना स्टार्ट की है। कौन सी परियोजना? स्माइल परियोजना लॉन्च की। तो अभी राजस्थान सरकार ने क्या किया है, एक स्माइल नाम की परियोजना लॉन्च की है। किसके लिए? ई लर्निंग के लिए। जितने भी बच्चे हैं उनकी एजुकेशन, उनकी जो स्टडी है वो रुके ना, तो इसलिए स्माइल नाम की एक परियोजना लागू की। इससे पहले ही राजस्थान ने एक परियोजना लागू की थी जिसका नाम था रेडियो लर्निंग, रेडियो एजुकेशन करके, ठीक है। तो उस रेडियो एजुकेशन और स्माइल में बस ये अंतर इतना है, वो रेडियो के माध्यम से ऐसे प्रोग्राम चलाए जाएंगे जिसके माध्यम से बच्चे पढ़ सकते हैं। और इस स्माइल में क्या होगा, स्माइल जो परियोजना है इसके अंतर्गत क्या होगा कि सोशल मीडिया के अं-, के अंतर्गत स्टडी यानी की जा सकती, लर्निंग की जा सकती। तो बस इसमें दो, यही दो अंतर हैं। तो राजस्थान ने किया है। तो राजस्थान की राजधानी कहाँ है? जयपुर। और जयपुर को क्या कहते हैं? पिंक सिटी भी कहते हैं, ठीक है। जयपुर को क्या बोलते हैं? पिंक सिटी भी बोलते हैं। अच्छा, राजस्थान, राजस्थान के जो मुख्यमंत्री हैं वो कौन है? अशोक गहलोत हैं। राजस्थान के जय, जो जय राज्यपाल हैं वो कौन है? कलराज मिश्र हैं। कौन है? कलराज मिश्र हैं। अच्छा, राजस्थान में एक घना पक्षी विहार है, उस पक्षी विहार में कौन आता है? साइबेरियन क्रोच आता है, साइबेरियन क्रोच आता है। और यहाँ पर किस लिए आता है वो? वो आता है यहाँ पर जनन करने के लिए, ठीक है। अच्छा, इसी में से एक और क्वेश्चन बनाते हैं, बनाते हैं कि जो घाना पक्षी विहार है उसमें से कौन सी दो नदियाँ बहती हैं? उसमें दो नदियाँ बहकर निकलती हैं, एक गंभीरी और एक बाण गंगा निकलती है, ठीक है। यहाँ से अभी क्वेश्चन राजस्थान से और बनना था कि ये जो बनास नदी है वो कहाँ से निकलती है? तो उदयपुर से निकलती है। और उदयपुर से मेरे को याद आया कि उदयपुर को, पुर को हम क्या कहते हैं? झीलों का शहर भी बोलते हैं। भारत में झीलों के शहर दो हैं, कौन सा? एक तो श्रीनगर, दूसरा कौन सा है हमारा उदयपुर। अगर आपको पूछा जाता है क्वेश्चन कि झीलों का शहर कौन सा है, भारत का झीलों का शहर किसे कहते हैं, तो अगर श्रीनगर दिया है तो श्रीनगर लगाएंगे और श्रीनगर नहीं दिया तो फिर उदय उदयपुर हम लगाएंगे, ठीक है। अच्छा, राजस्थान में ही एक सांवर झील भी पाई जाती है। तो सांवर झील जो है भारत की सबसे ज़्यादा खारे पानी की झील है और ये अंतःस्थलीय झील भी है। अगर खारे पानी की सबसे बड़ी झील की बात करेंगे तो वो चिल्का झील कहाँ, उड़ीसा में है। लेकिन सबसे ज़्यादा खारा पानी किसका है? इस सांवर झील का ही है। और ध्यान रखना ये अंतःस्थलीय झील है, अंतःस्थलीय झील है और वो लैगून झील है जो चिल्का झील है। चिल्का झील लैगून झील है और सांभर झील कैसी अंतःस्थलीय झील है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, कोविड नाइन्टीन के चलते विश्व बैंक और आईएमएफ की संयुक्त बैठक में भारत की ओर से कौन शामिल हुआ? तो भारत की ओर से भारत के वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन का क्या हुए थे, शामिल हुए थे। अभी विश्व बैंक ने और आईएमएफ, आईएमएफ ने पूरे विश्व की अर्थव्यवस्था पर चर्चा करने के लिए सभी देशों के वित्त मंत्रियों की एक संयुक्त बैठक बुलाई थी। तो उसमें भारत की तरफ से निर्मला सीतारमन जो कि भारत के वित्त मंत्री हैं, उन्होंने क्या किया था, पार्टिसिपेट किया था। और ये एक बैठक जो हुई थी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू हुई थी, ठीक है। तो इसमें कौन गया था? निर्मला सीतारमन गई थी।
निर्मला सीतारमन के बारे में बता दूं मैं आपको कि निर्मला सीतारमन भारत की पहली पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री हैं। इससे पहले कोई भी महिला पूर्णकालिक वित्त मंत्री नहीं रही थी, ठीक है। तो इससे पहले एक बार हाँ रही थी, लेकिन वो पूर्णकालिक नहीं थी, और वो कौन थी? इंदिरा गांधी थी, नाइनटीन नाइनटीन एट्टी फोर में रही थी, ठीक है। लेकिन उस, उनके साथ साथ वित्त मंत्री के साथ साथ वो प्रधानमंत्री भी थी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का कौन सा बी ऑप्शन सही है। चलिए अगला देखते हैं, आगे क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कोरोना वायरस के चलते किस बैंक ने सुरक्षा ग्रिड अभियान शुरू किया? तो अभी एच डी एफ सी ने क्या किया है, कोरोना वायरस के चलते सुरक्षा ग्रिड नामक एक अभियान शुरू किया है। एक कौन सा अभियान? सुरक्षा ग्रिड नाम का एक अभियान शुरू किया है। अब ये सुरक्षा ग्रिड अभियान क्या है, इसमें क्या करेगा ये H D F C, H D F C जो है बैंक, ये बैंक क्या करेगा, जो दुकानें हैं, जैसे जो इसेंशियल रिक्वायरमेंट्स होती हैं हमारी डेली यूज़ की, कोरोना जैसे मान लो क्या नाम, किराना की दुकानें हैं, तो उन दुकानों के बाहर इस तरीके से गोले बना देगा और इनमें ही खड़ा होकर व्यक्ति क्या करेगा, अपनी बारी का इंतज़ार करेगा और जब उसकी बारी आ जाएगी तो क्या करेगा, वो अपना सामान लेगा, ले लेगा और चला जाएगा। तो इस डिस्टेंस मेंटेन करने के लिए ये इन्होंने एक अभियान चलाया, सुरक्षा ग्रिड। किसने चलाया? एच डी एफ सी ने चलाया। किसने चलाया? एच डी एफ सी ने चलाया। तो एच डी एफ सी की फुल फॉर्म क्या है? Housing development financial corporation. क्या है? Housing development financial corporation. और इसकी स्थापना नाइनटीन नाइनटीन नाइन्टी फोर में हुई थी। इसका मुख्यालय काम मुंबई में है, ठीक है। और इसके प्रेजेंट टाइम में, इसके प्रेजेंट टाइम में जो हेड है वो कौन है? दी, दीपक पारेख। कौन है? दीपक पारेख प्रेजेंट टाइम में इसके हेड हैं। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने इसेंशियल कोरोना ऐप लॉन्च किया? तो अभी दिल्ली ने क्या किया है, एक इसेंशियल कोरोना ऐप लॉन्च किया है। और ये, ये ऐप होगा क्या, ये ऐप क्या करेगा, इस ऐप में ऐसा करेंगे जे जो दिल्ली के स्वास्थ्यकर्मी हैं वो जो जितने भी हॉट स्पॉट बनाए गए हैं दिल्ली में, हॉट स्पॉट बनाए गए हैं, तो वहाँ पर क्या जाए करेंगे, लोगों का हेल्थ चेकअप चेकअप करने जाएंगे और जहाँ जहाँ जाएंगे तो वहाँ का जितना भी डाटा कलेक्ट होगा उस पूरे डे, डेटा को इस ऐप पर वो क्या करेंगे, सेंड करेंगे, ठीक है। तो कहाँ किसने किया, दिल्ली ने। इस क्वेश्चन का कौन सा ए ऑप्शन सही, यानी दिल्ली ने अभी इस S S corona app mobile app launch किया है। और दिल्ली के मुख्यमंत्री कौन है प्रेजेंट टाइम में? अरविंद केजरीवाल हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, नेशनल गार्लिक डे कब मनाएगा? तो नेशनल गार्लिक डे अभी 19 अप्रैल को मनाया गया। कब मनाया गया? 19 अप्रैल को। गार्लिक मतलब होता है लहसुन, ठीक है, क्या होता है? लहसुन। तो लहसुन में जो औषधीय गुण है उसके प्रति लोगों में जागरूकता पैदा करने के लिए क्या किया गया है? 19 तारीख को, 19 अप्रैल को नेशनल गार्लिक डे मनाया गया। तो चलिए इस क्वेश्चन का कौन सा ऑप्शन सही है? डी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला अगला क्वेश्चन है, आरबीआई ने वित्त वर्ष 2020-21 में भारत की मुद्रास्फीति कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया? तो अभी आरबीआई ने भारत की मुद्रास्फीति चार परसेंट रहने का अनुमान लगाया। कितना? चार परसेंट रहने का अनुमान लगाया। अच्छा, आरबीआई ने लगाया तो आरबीआई का मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में। आरबीआई की स्थापना कब हुई? 1935 में हुई थी। कब हुई थी? 1935 में। अच्छा, डेट बताओ, डेट बताएंगे तो वन अप्रैल, फर्स्ट अप्रैल, जिसको हम क्या बोला मनाते हैं, फूल डे भी मनाते हैं, ठीक है, और उसी को क्या बोला जाता है? आरबीआई डे भी बोला जाता है। अच्छा, उसी को उत्कल डे भी बोला जाता है, यानी उड़ीसा डे भी तो बोला जाता है, ठीक। अच्छा, उत्कल डे बोला जाता है। इसका एक्ट कब आया था? आरबीआई का 1934 में आया था। और इसकी सबसे पहले स्थापना हुई कहाँ थी? कोलकाता में हुई थी, लेकिन बाद में 1935 में इसका मुख्यालय कहाँ लेके आया गया? मुंबई में लेके आया गया, ठीक है। अच्छा, इसका नेशनलाइजेशन कब हुआ था? इसका नेशनलाइजेशन हुआ था नाइनटीन, 1949 में हुआ था, ठीक है। कब हुआ था? 1949 में हुआ था। अच्छा, इस आरबीआई से एक क्वेश्चन और बनाता है, इस आरबीआई से क्वेश्चन बनाता है कि आरबीआई का वित्तीय वर्ष कब मनाया जाता है, कितने से कितने तक होता है? तो आरबीआई का जो वित्तीय वर्ष होता है वो फर्स्ट जुलाई से थर्टी जून तक होता है। फिर से लिख लो कि फर्स्ट जुलाई से थर्टी जून तक आरबीआई का वित्तीय वर्ष चलता है, लेकिन अदर जितने भी बैंक हैं इंडिया के, उनका जो वित्तीय वर्ष है वो चलता कब तक है? वो चलता है first April to thirty first March, first April to thirty first March तक चलता है, ठीक। तो चलिए अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस संस्था ने एशिया की वृद्धि दर जीरो प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया? अगर आपने मेरा वीडियो ध्यान से देखा होगा तो इसी वीडियो में मैंने इसका आंसर भी बता दिया है। यहाँ चार ऑप्शन दिए गए, सही ऑप्शन को आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। चलिए अब देखते हैं कल के क्वेश्चन का आंसर। और कल के क्वेश्चन, कल का क्वेश्चन हमारा था, अभी भारत, किस भारतीय क्रिकेटर को दुबई स्थित कोचिंग एकेडमी का ब्रांड दूत बनाया गया है? क्या बनाया गया है? ब्रांड दूत बनाया गया। तो अभी रोहित शर्मा को ब्रांड दूत बनाया गया है, ठीक है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था। चलिए ये था आज का हमारा वीडियो। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर अभी तक आपने बेल आइकन को भी ऑन कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और हमारे साइंस और मैथ्स के वीडियोस भी अवेलेबल हो चुके हैं, तो आप प्लीज़ उनको सर्च करके देख लें, इससे आपको निश्चित ही हेल्प मिलेगी। And you can suggest me कि हम अपने आप को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं और आपको बेटर कलेक्शन कैसे प्रोवाइड करा सकते हैं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम, कोई समस्या हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं आपकी प्रॉब्लम और समस्याओं का समाधान करूंगा। Thanks for watching exam warriors, always be.